मुख्यमंत्री कमलाथ शुक्रवार शाम को होने वाले फ्रोर टेस्ट से पहले ही स्तीफा दे सकते हैं आज दोपहर बारा बजे बुलाई गई प्रेस कॉन्फरेंस में कमलाथ स्तीफे का एलान कर सकते हैं और वहीं कॉंग्रस ने ता दिगविजर सिंग का कहना है कि 22 विधायकों के स्तीफे के बाद कमलाथ सरकार के पास बहुमत का आकडा नहीं है ऐसे में देखना होगा कि क्या होगा दरसल मधिप्रदेश में सियासी संकट के बीच सुप्रीम कोड ने बड़ा आदेश देते हुई कहा था कि शुकृवार को मधिप्रदेश विधानसभा का सत्र फिरसे बुलाया जाए और सरकार शुकृवार शाम 5 बजे बहुमत हासल करे सुप्रीम कोट ने सदन की कारिवाही का विडियोग्राफी कराने का आदेश भी दिया है साथ ही सुप्रीम कोट ने कहा कि 16 विधायकों पर विधान सभा में आने का कोई दबाब नहीं हुगा करनाटक और मध्रप्रदेश के पुलिस महानिदेशक बागी विधायकों की सुरक्षा सुनिश्चित करें दरसल मध्रप्रदेश में बीजेपी ने फ्रोटेस्ट कराने की मांग की थी इस याचिका पर सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोट ने ये बड़ा फैसला सुनाया आपको बता दें कि कोरोना वाइरस को देखते हुए 26 मार्च तक विधान सभा स्तगित कर दी गई थी प्रोटेस्ट कर दीक तक विग रचे लिए कर दाते हुए इस बाते हुए सुनाया थी